हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, मैं हूं Om Dwivedi, स्वागत करता हूं आपका StudyIQ IAS Hindi के इस प्लेटफॉर्म पे। और आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं। आप फोटो देख करके ही समझ गए होंगे कि आज महाराष्ट्र की जो पॉलिटिक्स है उस पर डिस्कशन होने वाला है, क्योंकि जो स्पीकर हैं महाराष्ट्र के, उनका एक स्टेटमेंट आया है, या आप कह सकते हैं उनका जो डिसीजन है जो काफ़ी लंबे समय से पेंडिंग था, वो डिसीजन आया है। और उसमें उन्होंने कहा है कि शिंदे गुट असली शिवसेना है, है ना। देख पा रहे होंगे आप कि रियल शिवसेना जो है वो shinde faction को उन्होंने बताया। एक आपको मैं न्यूज़ भी दिखा देता हूँ, ये यहाँ पर देख पा रहे हैं आप, Shinde faction is real Shiv Sena declares the Maharashtra speaker. ठीक है, तो महाराष्ट्र के स्पीकर का ये डिसीजन आया है। तो क्या उठापटक चल रही है ये इतने लंबे समय से, जिसको हम लंबे समय से फॉलो भी कर रहे हैं। अगर आपने पहले मेरा वीडियो अगर देखा हो तो इस टॉपिक पर हम पहले भी डिस्कशन कर चुके हैं। आज अब इस पर कंप्लीट चर्चा करेंगे, शुरुआत से ही बिल्कुल चर्चा इस पर हम करेंगे। ठीक है, तो फटाफट शुरू करते हैं। देखिए, अगर इलेक्शन के समय से हम शुरू करें तो इलेक्शन के समय में दो ग्रुप थे वहां पर। एक आपका बीजेपी के साथ में आपकी जो शिवसेना है, ठीक है, ये एक ग्रुप में था। और दूसरा ग्रुप जो था वो था आपका महाविकास अगाड़ी। महाविकास अगाड़ी जो था वो दूसरा ग्रुप था, जिसमें आपकी एनसीपी और कांग्रेस मेजर पार्टीज को आप मान लीजिए, तो एनसीपी और कांग्रेस, ठीक, समझ लीजिएगा एक बार क्या था। ठीक है, तो ये इलेक्शन से पहले खूब प्रचार प्रसार हुआ और प्रचार प्रसार होने के बाद जब इलेक्शन हुए, इलेक्शन के बाद जब जीत दर्ज करने की सम, का समय आया तो इस वाला जो ये वाला जो ग्रुप था ये जीत इसने दर्ज की अपनी। ठीक है, ये जीत गया। और जीतने के बाद फिर क्वेश्चन आया कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा, मुख्यमंत्री का सवाल खड़ा हो गया। और दोनों ही बीजेपी कह रहे थे कि हमारा मुख्यमंत्री होगा और शिवसेना वाले कह रहे थे कि हमारा होगा, तो इस बात पे सहमति नहीं बन पाई। तो जब सहमति नहीं बन पाई तो ये वाला इस ग्रुप में से ये वाला जो पार्ट था, शिवसेना वाला पार्ट, ये उठ करके इसके साथ आ गया और यहां पर जुड़ गया। ठीक है, शिवसेना। और जब ये इसके साथ जुड़ गया तो इन्होंने सरकार बनाई अपनी। ठीक है, और जब इन्होंने सरकार बनाई तो मुख्यमंत्री कौन बना, शिवसेना के गुट का, गुट के कौन, उद्धव ठाकरे जी। ठीक है, उद्धव ठाकरे जो थे वो मुख्यमंत्री का पद उन्होंने ग्रहण किया और जो भी इंपॉर्टेंट पोस्ट थी, मिनिस्टीरियल पोस्ट थी, वो भी शिवसेना के लोगों को यहाँ पर दी गई। ये एक फैक्ट है। ठीक है, सब कुछ बढ़िया चल रहा था, लेकिन एक चीज थी जो आपको पता है कि शिवसेना एक विचारधारा पर चलती है। ठीक है, एक अपनी उनकी विचारधारा है, विचारधारा। इस विचारधारा के चलते बहुत से लोग थे जो शिवसेना के थे, लेकिन इस ग्रुप में मिलने के बाद वो खुश नहीं थे। ठीक है, खुश नहीं थे।
और क्योंकि वो खुश नहीं थे तो इसलिए उन्होंने eknath shinde की अध्यक्षता में, या आप कह सकते हैं eknath shinde के साथ मिलकर के चौंतीस एमएलए, शिवसेना के कितने, चौंतीस एमएलए, चौंतीस एमएलए है जो वो अलग हो गए, चौंतीस एमएलए अलग हो गए। फिर आपको बाकी प्रकरण पता है कि ये लोग कहाँ गए, ये गुवाहाटी में वहाँ पर बाड़ाबंदी वगैरह हुई और ये सब वहाँ पर काफ़ी दिन तक रहे भी। चौंतीस एमएलए यहाँ से अलग हो गए, ठीक। अब क्राइसिस हो गया भाई, चौंतीस एमएलए तो चले गए, अब तो ये बड़े क्राइसिस की बात आ गई। तो जब चौंतीस एमएलए चले गए तो उस बीच जो एक चीज़ हुई, ध्यान दीजिएगा इस पार्ट पार्ट पे, क्योंकि इस पे एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्डिक्ट बाद में सुप्रीम कोर्ट का भी आया। तो उस बीच फिर गवर्नर ने, ठीक है, जो वहाँ के राज्यपाल थे, गवर्नर यानी कि जो वहाँ के राज्यपाल थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि फ्लोर टेस्ट बुला लिया उन्होंने। फ्लोर टेस्ट का मतलब क्या होता है कि आइए और अपना बहुमत सिद्ध कीजिए, ठीक है, मेजॉरिटी को प्रूफ करना होगा आपको। किसको कहा? सीएम को वहां के कहा। अब आपको भी पता है कि चौंतीस एमएलए जा चुके हैं, उद्धव ठाकरे को ये बात पता थी कि फ्लोर टेस्ट में हम पास नहीं होंगे, तो ये चीज जानते हुए उन्होंने, उद्धव ठाकरे ने क्या किया, इस फ्लोर टेस्ट में ना आकर, फिर से सुनिए, इस फ्लोर टेस्ट में, फ्लोर टेस्ट में शामिल ही नहीं हुए और उन्होंने रिजाइन कर दिया, ठीक है, इस्तीफा दे दिया। अब जब इन्होंने इस्तीफा दे दिया तो यानी कि ये नॉर्मल हो गया, अपना पद इनका चला गया, ठीक है। उसके बाद आपको जैसा कि पता है कि हमारे यहाँ पर एक नियम है, क्यों? आ, ताकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बनी रहे आपकी राजनीति में या जो भी पार्टियां हैं उनमें एक स्थिरता बनी रहे, तो उसके लिए हमारे यहाँ पर एक फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम 1985 के तहत दल बदल कानून है, दल बदल कानून, ठीक है, दल बदल कानून है हमारे यहाँ। फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत जो दल बदल कानून है हमारे यहाँ, ये किस लिए है? ये ताकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बनी रहे, कोई आदमी इधर से उधर बार बार ना जाए, इसके लिए ये सब प्रावधान जो है वो है, ठीक। तो अब क्योंकि चौंतीस एमएलए यहाँ से वहां जा चुके थे, तो सवाल तो उठता है कि इनको हटाओ भाई, दल बदल कानून के तहत इनको डिस्क्वालीफाई करो। इस कानून के तहत अगर हम बात करें तो बेसिकली इसमें चार पॉइंट हैं। एक पॉइंट इसमें क्या है, यहाँ मैं लिख देता हूँ, देखिए इसमें एक चार पॉइंट है। अगर हम पहले पॉइंट की बात करेंगे तो पहला पॉइंट है यहाँ पर कि अगर कोई अपनी मर्जी से अलग होता है, मतलब वॉलेंटरली, ठीक है, अपनी मर्जी से, मर्जी से अलग होता है तो उसको एमएलए के पद से डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है, एक चीज। दूसरी चीज, अगर कोई विप की बात ना माने, विप ठीक है, विप, विप क्या होता है? विप एक ऑर्डर होता है जो सभी पार्टी के लोगों को एक जैसा बिहेव करने पर के लिए एक आदेश दिया जाता है कि कहां पर आपको यस पे वोट देना है, कहां पर आपको नो पे वोट देना है, ये सारी चीजें उसके तहत शामिल होती हैं, ठीक है। तो विप है जो, वो जो ऑर्डर करता है, अगर कोई उसके अगेंस्ट जाता है तो भी दल बदल कानून के तहत उसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है एमएलए के पद से, एमपी या एमएलए के पद से, ठीक है। तीसरा जो पॉइंट है वो क्या है? तीसरा पॉइंट है यहां पर कि अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो कि इंडिपेंडेंट मेंबर था, ठीक है, इंडिपेंडेंटली उसने इंडिपेंडेंट उसने मान लो चुनाव लड़ा और जीत गया और फिर उसने समर्थन दिया किसी पार्टी को, उसके साथ वो आ, अपना पार्टी बना, उसने अपना आ, जो सरकार बनाई, ठीक है। अगर वो कोई पार्टी ज्वाइन कर ले तो भी उसको डिस्क्वालीफाई किया जा, जाएगा, ठीक है। और चौथा क्या है? चौथा यहाँ पर नॉमिनेटेड मेंबर को है। नॉमिनेटेड मेंबर अगर कोई नॉमिनेटेड मेंबर कोई अगर नॉमिनेटेड मेंबर छह महीने के बाद कोई पार्टी ज्वाइन करता है तो उसको भी डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। ये चार प्रावधान इसके तहत दिए जो आपको पता है, आप लोगों ने बहुत बार पॉलिटी में ये चीज पढ़ ली है, ये स्टैटिक का पोर्शन हुआ, ठीक है। अब इसी के अंदर अगर जो ये विप वाला जो मैंने बताया ये है चर्चा में, ठीक है, इस वाले में, इस दल बदल कानून के इस वाले पार्ट में आप देखेंगे तो इसमें एक पैरा थ्री है, ठीक है। उसमें जो आ, आपका जो थर्ड नंबर का सेक्शन है उसमें क्या दिया हुआ है, उसमें ये चीज दी हुई है कि अगर पैरा थ्री में यहां पर एक चीज ये लिख दी है कि अगर कोई आदमी, अगर कोई एमपी या एमएलए, एमपी या एमएलए, ठीक है, एक तिहाई एमपी एमएलए हैं जो वन थर्ड एमपी एमएलए किसी भी पार्टी के एक तिहाई मेंबर अगर टूट के अलग होते हैं, ठीक है, टूट के अलग होते हैं तो उसको क्या है कि इसके डिस्क्वालीफाई के तहत नहीं आएंगे, वो एक एक्सेप्शन की तरह ट्रीट किया जाएगा, ठीक है। तो इसको स्प्लिट कहा जाता है, स्प्लिट, ठीक है। स्प्लिट के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है कि एक तिहाई मेंबर अगर अलग हो जाते हैं तो उनको आ, उनको डिस्क्वालीफाई नहीं, नहीं किया जाएगा, जो कि बाद में खारिज कर दिया गया, इसको भी खारिज कर दिया गया और इसकी जगह पर मर्जर, मर्जर आ गया, ठीक है। मर्जर, मर्जर, मर्जर क्या चीज है? यहाँ स्प्लिट को खारिज करके मर्जर आए, मर्जर में उन्होंने संख्या को बढ़ाया, जिसमें उन्होंने एक तिहाई जो संख्या यहाँ पे पहले मेंशन थी उसको लिए दो तिहाई मेंबर कह दिया कि अगर किसी पार्टी के दो तिहाई मेंबर टूट करके अलग हो जाते हैं और वो किसी पार्टी के साथ जुड़ जाते हैं या अपनी नई पार्टी बना लेते हैं तो उनको डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा, ये एक एक्सेप्शन के तहत ट्रीट किया जाएगा। ध्यान दीजिएगा ये बात, ठीक है। ये यहाँ पर ये चीज क्लियरली मेंशन्ड है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अब ये सब डिस्क्वालीफाई करने की पावर वगैरह ये सब किसके पास है? तो ये है आपके लोकसभा के जो अध्यक्ष होंगे, यानी कि स्पीकर जो होंगे, ठीक है, स्पीकर।
या विधानसभा के जो स्पीकर होंगे या अध्यक्ष होंगे उनके पास ये पावर है। ठीक, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। और आ, इसके बाद आगे क्या हुआ कि अब जब ये स्थिति है, दल बदल कानून भी है हमारे यहाँ, तो फिर सवाल तो नेचुरल सी बात है उठेगा, क्योंकि चौंतीस एमएलए चले गए हैं। अब चौंतीस एमएलए जो जा चुके हैं उनके लिए सवाल ये उठेगा कि आप उनको डिस्क्वालीफाई करें दल बदल कानून के तहत, लेकिन यहां पर स्पीकर की तरफ से डिले हो रहा था। ठीक है, स्पीकर हैं जो वो डिले कर रहे थे, तो उद्धव ठाकरे चले गए आपके सुप्रीम कोर्ट, ये चले गए सुप्रीम कोर्ट। और जब ये सुप्रीम कोर्ट गए तो सुप्रीम कोर्ट का एक वर्डिक्ट आया। ठीक है, अब वो क्या वर्डिक्ट था ये अभी मैं दो मिनट में आपको बताता हूं। उससे पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूं हमारे एसआईपी प्लस के बारे में। एसआईपी का मतलब यहाँ पर सक्सेस इन प्री है, यानी कि ये क्रैश कोर्स है। किसके बारे में? 2024। ऐसे स्टूडेंट्स जो 2024 का एग्जाम दे रहे हैं, इससे बेहतरीन कोर्स नहीं हो सकता। पूरा रिवीजन इसमें कराया जाएगा, सारी इसमें जो टेस्ट सीरीज हैं वो भी शामिल हैं, सारी टेस्ट सीरीज इसका ही पार्ट है। ठीक है, आपको डेली बेसिस पर 50-50 क्वेश्चन के की प्रैक्टिस भी कराई जाएगी और फिर उसके बाद कंप्लीट 100 क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी कराई जाएगी सब्जेक्ट वाइज, और फिर लास्ट में आपको UPSC के टाइप के जो पेपर होते हैं जिसमें मिक्स क्वेश्चन होते हैं वो भी इसमें शामिल हैं। ये सारे जो पेपर्स मैंने बताए इनका एक डिटेल डिस्कशन वीडियो भी आपको मिला करेगा और लाइव रिवीजन तो इसमें होगा ही होगा। ठीक है, हर एक चीज़ इसमें शामिल है। तो अगर आप इसको लेना चाहते हैं, तेरह जनवरी से ये स्टार्ट हो रहा है, तेरह जनवरी यानी कि कल से ये स्टार्ट हो रहा है, और ओम लाइव कोड का इस्तेमाल करने पे पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे में मिल जाएगा। तो फटाफट इसको लीजिए और हमसे जुड़ जाइए। और आपकी जो दो हज़ार चौबीस में अगर आप एग्जाम देना चाहते हैं तो ये बेस्ट बैच है उसके लिए। ठीक है, तेरह जनवरी डेट याद रखिएगा। इसके अलावा अगर कोई पच्चीस या छब्बीस के लिए प्रयासरत है तो उसको फिर P two I batch join करना चाहिए। अभी न्यू ईयर बैच है ये एक तरह से, तो इसमें आप ओम लाइव कोड का अगर इस्तेमाल करते हैं तो तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में मिल जाएगा। छब सोलह जनवरी तक इस इस बैच में अगर आप एडमिशन लेना चाहें तो सोलह जनवरी तक इसकी लास्ट डेट रखी गई है। ठीक है, ओम लाइव कोड का इस्तेमाल करके तेईस नौ सौ निन्यानवे में बनेगा, मिल जाएगा आपको ये। ठीक है, चलिए आते हैं वापस अपने टॉपिक पर। और फिर सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट आया उस वर्डिक्ट में क्या था कि उन्होंने कहा कि ये जो गवर्नर यानी कि राज्यपाल ने राज्यपाल ने फ्लोर टेस्ट बुलाया है, फ्लोर टेस्ट, ये फ्लोर टेस्ट जो राज्यपाल ने बुलाया है इसकी पावर राज्यपाल के पास नहीं है। ठीक, अब आपके दिमाग में आ रहा होगा यानी कि उद्धव ठाकरे तो वापस से सीएम बन गए होंगे, है ना? नहीं, ऐसा नहीं हुआ, उद्धव ठाकरे वापस सीएम नहीं बन पाए। क्यों नहीं बन पाए? सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ कहा कि देखिए राज्यपाल के पास ये पावर नहीं है, यानी कि ये जो एक्ट था कि राज्यपाल ने फ्लोर टेस्ट के लिए बुलाया ये अपने आप में ही गलत था। तो अगर उद्धव ठाकरे उस वक्त, जो मैंने आपको बताया कि इनको फ्लोर टेस्ट के लिए बुलाया गया लेकिन इन्होंने फ्लोर टेस्ट में पार्टिसिपेट ही नहीं किया और उससे पहले रिजाइन दे दिया, इस्तीफा दे दिया, ठीक है, रिजाइन दे दिया यानी कि इस्तीफा दे दिया। तो आपको ये अगर यहाँ पर ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर इन्होंने फ्लोर टेस्ट में फ्लोर टेस्ट में एक बार ये आ जाते, अपीयर हो जाते और फिर वहां से इनकी सरकार अगर गिरती तो उस केस में उस प्रकरण को ही गलत घोषित किया जा सकता था, लेकिन इन्होंने इन्होंने रिजाइन दिया है तो इसलिए ये सीएम नहीं बन सकते। ठीक, यहाँ तो भारी नुकसान हो गया। दूसरी चीज, सुप्रीम कोर्ट ने स्पीकर को कहा कि जल्द से जल्द इस पर आप अपना निर्णय दें कि आगे का क्या निर्णय है, डिस्क्वालीफाई करना है नहीं करना, किसको करना है, क्या करना है, वो सारा निर्णय आप जल्द से जल्द दें। इस बीच में एक चीज़ और हो गई जो सुप्रीम कोर्ट ने हाईलाइट भी की, स्पीकर से यानी कि अध्यक्ष से कहा, अध्यक्ष से कहा कि आपको अपने जो आपका डिसीजन होगा उसमें आपको किसी भी तरीके से इन्फ्लुएंस नहीं होना है, क्योंकि उस वक्त एक चीज़ जो हुई थी वो ये थी कि जब ये बात आई कि शिवसेना के लोग हैं जो वो जो अलग हो गए थे, जो eknath shinde की पार्टी के लोग हुए और एक इधर आपके जो उद्धव ठाकरे के लोग हुए, ठीक है, ये जब बात हुई कि हम Real Shiv Sena है, ये ये दूसरे लोग कह रहे थे कि हम Real Shiv Sena है, तो बात आती है चुनाव चिन्ह की, ठीक है, चुनाव चिन्ह की। तो चुनाव चिन्ह की जब बात आई तो ठीक है, चुनाव चिन्ह की जब बात आई तो ये हुआ कि जो बो एंड एरो वाला है ना, धनुष तीर तीर कमान वाला जो एरो, उसी की बात हो रही है। तो जब ये बात आई कि ये तो इलेक्शन कमीशन का काम है, है ना, चुनाव आयोग का काम है कि चुनाव आयोग देगा ये कि कौन सा सिंबल किसको देना है, तो चुनाव आयोग ने ये सिंबल है जो वो किसको दिया है, ये शिव से, शिंदे वाले गुट को दे दिया, ठीक है, शिंदे वाला जो गुट है उसको उन्होंने दे दिया। क्यों दे दिया? उन्होंने इस वजह से इसको दिया क्योंकि इनका एक नियम चलता है और उस नियम के तहत ज़्यादा लोग जिसके पास होंगे, एक चीज़ ज़्यादा लोग होने चाहिए, लोग ज़्यादा होने चाहिए, ठीक है। और दूसरी चीज़ यहाँ पर क्या है कि जो ये पार्टी के जो पार्टी अध्यक्ष, पार्टी महासचिव और ये सारी जो पोस्ट होती है, पद होते हैं, जिसके पास ज़्यादा वो लोग होंगे जो पद पद वाले लोग हैं, जो जिसकी साइड में होंगे उनको ही ये चुनाव चिन्ह दिया जाता है, पद वाले लोग, ठीक है। तो इस बिहाफ में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने शिंदे गुट जो था उसको ये चुनाव चिन्ह भी दे दिया, ठीक है। अब यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट ने जब अध्यक्ष को कहा तो उन्होंने ये बात कहा कि आपको जो इलेक्शन कमीशन यानी कि चुनाव आयोग ने जो ये चुनाव चिन्ह दे दिया है उस बात से बिल्कुल भी इन्फ्लुएंस नहीं होना है, ठीक है, इन्फ्लुएंस नहीं होना है, ठीक, ये चीज़ भी इन्होंने साफ साफ कही थी। अब समझिए, अब इनका इनको इन्होंने कहा कि जल्द से जल्द इसको दीजिए और 31 दिसंबर के लिए कहा गया था, 31 दिसंबर 2023 में इसको डिसीजन को फाइनल करना है, लेकिन तब तक नहीं हो पाया और फाइनली डिसीजन है जो वो 10 जनवरी को आया है, ठीक है, 10 जनवरी को ये डिसीजन आया है। और 10 जनवरी को जब ये डिसीजन आया तो उसमें उन्होंने क्या कहा, तो उन्होंने जो स्पीकर हैं, स्पीकर ने स्पीकर ने फाइनली जो शिंदे गुट था, ठीक है, शिंदे का जो गुट था उसको डिस्क्वालीफाई नहीं किया, उद्धव ठाकरे का जो गुट था उसको भी डिस्क्वालीफाई नहीं किया। क्या लॉजिक है इसके पीछे? देखो, उद्धव ठाकरे के गुट का डिस्क्वालीफाई ना करने का तो सिंपल लॉजिक है कि इन्होंने तो ऐसा कुछ किया ही नहीं, ये तो अपनी कानूनी प्रक्रिया के हिसाब से चल रहे हैं, जो संविधान की प्रक्रिया संविधान के हिसाब से चल रहे हैं। अलग डिस्क्वालीफाई किसी को अगर होना है तो उसको जो अलग हुआ है, ठीक है, तो अलग ये वाला गुट हुआ था, तो ये वाला गुट जब अलग हुआ तो फिर देखा जाएगा कि क्या दल बदल कानून के अंतर्गत आ रहा है ये, तो नहीं आ रहा, क्योंकि इनके पास जब अभी देखा गया तो 37 आउट ऑफ 55, ठीक है, 55 में से 37 एमएलए इनके पास है, ठीक है। तो जब इनके पास इतना मेजोरिटी है तो टू थर्ड वाली जो मेजोरिटी जो एक्सेप्शन के तहत रखी गई है वो ये पूर्ति कर रहे हैं उस चीज़ की, तो कैसे इसको डिस्क्वालीफाई कर सकते थे, ठीक है, तो इनको डिस्क्वालीफाई नहीं किया गया है, ठीक। तो आपको ये दोनों चीज़ें आपको पता चल गई। अब उद्धव ठाकरे के पास ये ऑप्शन है कि वो वापस सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं। हालांकि आज एक फिर से आ, मतलब आर्टिकल आया है जिसमें कि ये लिखा गया है कि मतलब वो थोड़ा सा इस पार्ट को क्रिटिसाइज करते हुए लिखा गया है कि स्पीकर का, अच्छा एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि स्पीकर का जो डिसीजन है, क्या मैंने कहा ना अभी कि ये सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, मतलब कि स्पीकर का डिसीजन न्यायिक पुनरावलोकन जुडिशियल रिव्यू है जो उसके तहत इंक्लूडेड है, जुडिशियल रिव्यू इसका हो सकता है, ठीक है, न्यायिक पुनरावलोकन इसका हो सकता है, तो इसलिए ये सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, ठीक है। एक और आज जो आर्टिकल आया उसमें ये बात कही जा रही है कि स्पीकर के पास इस तरह की पावर्स नहीं होनी चाहिए, इसके लिए अलग से एक संसदीय समिति है जो संसदीय समिति संसदीय समिति है जो वो बनानी चाहिए, समिति होनी चाहिए जो इस तरह के डिसीजंस जो ले, क्योंकि स्पीकर है जो उसको आ, वो कहीं ना कहीं से इन्फ्लुएंस हो जाता है उस पार्टी से जो उस वक्त ज़्यादा पावर में है, ठीक। तो ये बात भी अभी कही जा रही है। खैर, तो अब भविष्य में क्या होगा क्या नहीं होगा ये हम लोग देखेंगे, ये वापस सुप्रीम कोर्ट जाते हैं नहीं जाते क्या होता है। लेकिन अभी तक का जो प्रकरण था ये जिसकी वजह से कहा जा रहा है कि शिंदे गुट ही असली शिवसेना है, वो क्या है वो आपको मेरे ख्याल से पता चल गया होगा। ये इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि मेजॉरिटी है जो वो इन्हीं के पास है, चुनाव चिन्ह भी इन्हीं को मिला है, तो और कहीं से भी कोई भी ऐसा एंगल नहीं मिल रहा जिससे इनका वो जो एक्ट है जिसके तहत ये लोग अलग हुए हैं उसको डिस्क्वालीफाई किया जाए, ठीक है। चलिए, तो ये सारी चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता था। इसके अलावा अगर आप मेरे साथ टेलीग्राम पर जुड़ना चाहते हैं तो ये क्यूआर कोड है, इसको स्कैन करके जुड़ सकते हैं, या फिर Om Dwivedi study I Q search करेंगे तो भी आप मेरे साथ टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, या आप ओम द्विवेदी 007 को सर्च करेंगे तो आप मुझे डायरेक्ट भी मैसेज कर सकते हैं। जल्दी मिलेंगे किसी और लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।